नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है, लेकिन उससे पहले डिस्क्लेमर डिस्क्लेमर वही, वीडियो खाली एजुकेशनल लर्निंग पर्पज़ के लिए है। मैं आपका कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ। कुछ भी खरीदने बेचने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की मदद ले लीजिएगा। आपको होने वाले प्रॉफिट लॉस के लिए मैं या मेरा चैनल जिम्मेवार नहीं है। आप देखिए, रिटेलर आज पुट लेके गया है, काल बेच के गया है, इंडेक्स फ्यूचर और स्टॉक फ्यूचर खरीदे हैं हल्के से। F I I bullish position लेके गया है, परास जो है वही वो भी कहीं ना कहीं बुलिश ही पोजीशन लेके गया, लेकिन यहाँ इंडेक्स फ्यूचर उसने बेचे हैं, ये थोड़ा सरप्राइजिंगली है। और डी आई आई इसकी पोजीशन अभी इतनी मैटर नहीं करती, लेकिन पोजीशन अगर देखा जाए तो ये बीरिश है। अब दोस्तों नेट डाटा पे नज़र मारिए, नेट डाटा क्या कहता है, रिटेलर 33,234 कंट्रैक्ट है, एफ आई आई पचास हज़ार से ज़्यादा contract write, sorry D I I पचास हज़ार से ज़्यादा कंट्रैक्ट राइट कर चुका है। वहीं ये कैश में जो है अभी बुल बना हुआ है। एफ आई आई इन्होंने आज भी माल खरीदा है, अब इनके पास 44,727 कंट्रैक्ट हैं और ये जो दिया है ये सप्लाई हमारे प्रास की तरफ से है, जिन्होंने सत्ताईस हज़ार आठ सौ पैंतालीस twenty seven thousand eight forty five contract जो है शॉर्ट किए हुए हैं। वहीं क्लाइंट्स 99,998 कंट्रैक्ट इन्होंने राइट किए हैं, डी आई आई नंबर में चेंज नहीं है। एफ आई आई एक लाख अठारह हज़ार आठ सौ साठ कंट्रैक्ट हैं और प्रास ने भी उन्नीस हज़ार के लगभग कंट्रैक्ट राइट किए हैं। अब दोस्तों इस फिगर पे आपको नज़र रखनी चाहिए, अगर ये कल फिगर 1.5 लाख तक पहुंचती है और फिर उसके बाद एक्सपायरी तक ये 2 लाख तक पहुंचती है तो एक्सपायरी जो है वो ऊपर के लेवल पे हो सकती है। इस चीज़ पे आपको नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि जो डेढ़ लाख से ज़्यादा पुट आप देख रखे देख रहे थे, अब ये नंबर जो है काल की तरफ शिफ्ट होता हुआ नज़र आ रहा है। कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, रिटेलर को लग रहा है कि मार्केट जो है वो बीरिश होगी, तो वो क्या कर रहा है, जम के काल राइट करा। वहीं पुट में 83,487 कंट्रैक्ट हैं, डी आई आई नंबर में कोई मेजर चेंज नहीं है, एफ आई आई के भी नंबर में मेजर चेंज नहीं है। अब इनके पास एक लाख तेईस हज़ार एक सौ छत्तीस कंट्रैक्ट हैं और प्रास तेजी की पोजीशन बना के गया, पैंसठ हज़ार तीन सौ दस कंट्रैक्ट इसने पुट के राइट किए हैं। स्टॉक फ्यूचर में एफ आई आई नंबर बढ़ा रहा है धीरे धीरे होले होले करके, एक लाख पचास हज़ार से ज़्यादा कंट्रैक्ट हैं, लेकिन सेक्टर क्या है ये लग रहा है I T pharma, I T है, फार्मा है, और शायद अब बैंकिंग पे भी ये अपना फ्लेवर ना बनाए आने वाले दिनों में, लेकिन जल्दबाजी है। अगर अभी हम ये सोच के चलेंगे, रीज़न ये क्योंकि एक ही दिन में ये तीस चालीस हज़ार कंट्रैक्ट यहाँ से माइनस कर देगा और पूरे का पूरा माल यहाँ से बेच देगा, जो अगर इन्होंने खरीद लिया तो फिर जो है चौदह हज़ार के नीचे जो है मार्केट स्लिप हो सकती है। लेकिन अभी ये कहना काफ़ी जल्दबाजी होगी क्योंकि पिछले दो दिनों से मार्केट में डाटा जो है वो चेंज हो रहा है। वहीं प्रास 95,279 कंट्रैक्ट यहाँ पे इनके पास इन्होंने नंबर कम किया है और डी I I इस नंबर में कोई मेजर चेंज नहीं है। अब दोस्तों चलते हैं बाकी पैरामीटर्स पे और देखने की कोशिश करते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है। वहीं दोस्तों यूएस मार्केट पे नज़र मारोगे तो हल्की सी बढ़त लिए हुए कामकाज करी हैं। यूरोपियन मार्केट भी हरियाली दिखा रही है और एस जी एक्स निफ्टी हालांकि फ्लैट ही है, कोई ज़्यादा बढ़त नहीं बनाए हुए हैं, लेकिन गैप अप कल हो सकती है डाटा को देख के, ऐसा लग रहा है, अगर वर्ल्ड मार्केट कोई ज़्यादा नेगेटिव ना होगी तो। अब यहाँ पे देखो कि एफ आई आई ने आज भी जो है सेलिंग की है 1111 करोड़ की, पूरा शगुन डाला है, और डी आई आई ने बाइंग की है 1022 करोड़ की। तो ऑप्शन से आपको लग रहा है कि मार्केट बुलिश है, लेकिन यहाँ से लग रहा है कि बड़े प्लेयर्स जो है कैश में सेलिंग कर रहे हैं, और ये सेलिंग बड़े दिनों के बाद आप देख रहे हो कि कंटिन्यू सेलिंग चल रही है। तो ऑप्शन मार्केट फिर क्या कर रही है? ऑप्शन जैसे मैंने आपको पहले बोला कि एक्सपायरी जो मंथली एक्सपायरी है वो बड़े प्लेयर्स के लिए बड़ी इंपॉर्टेंस रखती है। तभी मैंने दो तीन दिन पहले जो वीडियो पोस्ट किया था तब से बोलना शुरू किया कि बड़े प्लेयर्स के साथ मत मैस उलझना, क्योंकि आपको नुकसान हो सकता है। तो आपने देखा कि 30,500 से तकरीबन 32,600 बैंक निफ्टी दो तीन दिनों में उन्होंने पहुंचा दिया है। वैसे ही उन्होंने निफ्टी का भी हाल किया है। अब डाटा पे चलते हैं, देखने की कोशिश करते हैं कि डाटा क्या पॉइंट आउट करता है। जब से नई साइट आई है मज़ा नहीं आ रहा कुछ भी स्टडी करने का, और जब से UPSTOX का नेस्ट बंद हुआ है तब से बैंक निफ्टी कुछ बता नहीं रही कि कहाँ पे क्लोजिंग हुई है, ये साइट का हाल है। लेकिन मैं सीधा चलूँगा ऑप्शन चेन में, क्योंकि बत्तीस तीन सौ के लगभग क्लोजिंग हुई है बैंक निफ्टी की। तो मैं बत्तीस हज़ार पे देखो, ये इकतीस पाँच सौ पे देखो, बत्तीस पाँच सौ पे भी वन देखो, ये सारी पुट जो आप देख रहे हो ये आज हमारे रिटेलर ने बाइंग की है। जी हाँ, पुट जो है रिटेलर लेके गया है। वहीं अगर आप देखोगे बत्तीस हज़ार की काल पे अनवाइंडिंग थी, इवन बत्तीस दो सौ की काल पे भी अनवाइंडिंग है। और सरप्राइजिंगली आप देखो कि काल में आज इतना इंटरेस्ट किसी का नहीं था जितना पुट में था रिटेलर का। और वैसे भी रिटेलर ही एक्टिव है, बड़े प्लेयर्स की तरफ से अभी कोई भी कामकाज नहीं किया जा रहा। रिटेलर ही है, काल भी बेच के बैठा है, पुट भी बेच के बैठा है। अब तो काल का नंबर ज़्यादा हो रहा है एज़ कंपेयर टू पुट, और अगर कल काल का नंबर और बढ़ता है तो एक्सपायरी आपको जो है धुआंधार होती हुई नज़र आ सकती है अगले एक दो दिन। इसलिए डिपेंड करता है कि एक दो दिनों में रिटेलर्स अपनी पोजीशन कैसे बनाते हैं, क्योंकि उन्होंने बैलेंस बनाई थी तो आज आपने देखा कि दिन भर प्रीमियम ज़्यादा जो है ईट हुआ। तो क्लियर कट सपोर्ट जो है वो अगर आप मान के चलोगे बत्तीस हज़ार पे ही है, जहाँ पे चौदह हज़ार कंट्रैक्ट आज ही जुड़े हैं और टोटल तकरीबन पैंतीस हज़ार कंट्रैक्ट हैं पुट साइड में। वहीं काल पे देखोगे बत्तीस हज़ार पाँच सौ पे अट्ठाईस हज़ार कंट्रैक्ट हैं। रेजिस्टेंस कहीं ना कहीं यहीं पे ही है बत्तीस हज़ार पाँच सौ के लेवल पे, और उसके बाद थर्टी थ्री थाउजेंड के लेवल पे। लेकिन यहाँ पे भी दोस्तों एक चीज़ ध्यान देने वाली है, बत्तीस छः सौ के ऊपर अगर बैंक निफ्टी निकलती है, कल गैप अप होती है, इसके ऊपर निकलती है, पंद्रह मिनट कामकाज करती है, तो आप बत्तीस पाँच सौ की कॉल ट्राई करना। मैं यही स्ट्रेटजी बना के चलूँगा। फिर मुझे लग रहा है कि मार्केट जो है थर्टी थ्री थाउजेंड तक के लेवल तक जा सकती है, क्योंकि अटैम्प्ट इसने परसों भी की थी जब इसने बत्तीस दो सौ के लेवल को छुआ था और उसके बाद ये नीचे आई थी। आज इसने बत्तीस छः सौ के लेवल को पाँच सौ के ऊपर भी गई, छः सौ के लेवल को क्रॉस किया। सिर्फ एक ही रीज़न था कि बत्तीस पाँच सौ पे पुट बड़ी अच्छी थी। हालांकि अगर आप देखोगे काल कम है, पुट ज़्यादा है, और अगर कल गैप अप होती है बत्तीस छः सौ, छः सौ पचास के ऊपर टिकने की कोशिश करती है, तो कल फिर आप देखोगे कि यहाँ पे पुट पे एडिशन स्टार्ट हो जाएगी और पुट हमारे क्लियर कट जो है रिटेलर भी आ, कल भी कोशिश करेंगे पुट लेने की, या जो पुट उन्होंने आज ली है, जो आज कैरी करके गया है, इसको एवरेज करने की। तो जब एवरेज की बात आती है तो कोशिश की जाएगी कि उनको यहाँ पे लॉस दिया जाए। तो जो ब्रॉडर रेंज है, जो मुझे जो नज़र में आ रही है वो बत्तीस हज़ार से लेके तैंतीस हज़ार, कुछ ये रेंज नज़र में आ रही है। तैंतीस हज़ार पे हालांकि अच्छा बत्तीस पाँच सौ से भी अच्छा जो रेजिस्टेंस है वो थर्टी थ्री थाउजेंड के लेवल पे है, लेकिन कॉल्स जो हैं वो हमारे बड़े प्लेयर्स के पास हैं। तो आप देख सकते हैं कॉल्स हमारे जो है, डाटा को एक बार आप एनालाइज कर लो, कॉल्स हमारे बड़े प्लेयर्स के पास हैं, वही कॉल्स लेके गए हैं। राइटिंग जो है हमारे रिटेलर की तरफ से है और ये सारी कॉल्स जो है रिटेलर ही राइट करके गया। तो मेरे को जो बत्तीस पाँच सौ भी कोई ख़ास रेजिस्टेंस नहीं नज़र आ रही, अलबत्ता ये थोड़ी सी नज़र आ रही है। और थर्टी थ्री थाउजेंड एक ये लेवल है जहाँ पे आपको नज़र रखनी पड़ेगी। यहाँ से फिर मार्केट जो है तेज़ी से नीचे की तरफ आ सकती है बत्तीस छः सौ पाँच सौ के लेवल तक। और अगर गैप डाउन होती है, गैप डाउन के केस में क्लियर कट बत्तीस हज़ार के लेवल के लगभग जो है अगर गैप डाउन मिलता है मुझे, तो मैं एक बार के लिए कॉल लेके चलूँगा। उस केस में मैं बत्तीस हज़ार की इन द मनी स्ट्राइक लूँगा ताकि मुझे जो है प्रॉफिट देखने को मिले। अब मोटा माटी जो रेंज है, एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ दोबारा से, बत्तीस हज़ार से लेके तैंतीस हज़ार की तरफ रह सकती है। बत्तीस हज़ार कटा तो फिर जो है अगला जो लेवल है वो इकतीस पाँच सौ का। लेकिन लाइव मार्केट पे डाटा पे नज़र रखना, जैसे डाटा फॉर्म होगा वैसे ही आप जो है ट्रेड लेना। अब निफ्टी, सेम हाल निफ्टी का है, क्लोजिंग का बता नहीं रहे, लेकिन चौदह चार सौ पचासी ये हम लेवल मान के चल सकते हैं, फोर्टीन फोर एटी फाइव, तो मैं सीधा चौदह पाँच सौ के लेवल पे चलूँगा। चौदह पाँच सौ के लेवल पे आप देखिए यहाँ पे भी ये जितनी पुट ऐड हुई है ये हमारे रिटेलर्स की तरफ से जो है वरदान है। और चौदह सात सौ पचास आठ सौ यहाँ पे भी इस लेवल पे तो आपको हर जगह अनवाइंडिंग नज़र आई, लेकिन शिफ्टिंग वो आपको जो है चौदह नौ सौ पचास और पंद्रह हज़ार के लेवल तक जो है रिटेलर जाते हुए नज़र आए। बाकी उन्होंने हर लेवल पे कवर करने में ही अपनी समझदारी समझी। अब यहाँ पे सैंतीस हज़ार कंट्रैक्ट हैं कॉल साइड में, और पुट साइड में आप देखिए बयालीस हज़ार नौ सौ पच्चीस कंट्रैक्ट हैं। तो चौदह पाँच सौ ही अपने आप में जो है चौदह पाँच और चौदह चार सौ यहाँ पे छत्तीस हज़ार कंट्रैक्ट हैं। तो हालांकि जो सपोर्ट है वो मुझे चौदह पाँच सौ ही लग रही है, लेकिन मार्केट ने कहीं ना कहीं इसके नीचे थोड़ी सी क्लोजिंग दी है। तो एक बार के लिए आपको नज़र रखनी पड़ेगी कि कल जो है कैसे कामकाज होता है, कहीं गैप अप होती है। अगर निफ्टी चौदह पाँच सौ के लेवल के ऊपर कामकाज करती है, पाँच सौ चालीस के लेवल के ऊपर, तो आप एक बार के लिए चौदह पाँच सौ की कॉल ट्राई कर सकते हो ये वाली। और अगर गैप डाउन मिलता है इन केस, तो गैप डाउन के केस में भी चौदह चार सौ की कॉल एक बार आप ट्राई करना, आपको जो है उसमें मुनाफा देखने को मिल सकता है। और मैं इसी स्ट्रेटजी पे काम करूंगा। गैप डाउन मिलता है तो बाय ऑन डिप्स, और गैप अप मिलता है तो सेल ऑन राइज। ये थोड़ा सा जो है कल की स्ट्रेटजी आपको मान के चलनी चाहिए। अब लेकिन दोस्तों एक चीज़ है, हमने ये एक लेवल देखा था ये वाला, कि यहाँ पे यहाँ पे आज भी कमी नज़र नहीं आई और यहाँ पे भी आज भी कमी नज़र नहीं आई। पुट अभी भी हमारे बड़े प्लेयर्स होल्ड कर रहे हैं और पुट का नंबर भी अच्छा खासा है। हालांकि आज अगर डाटा को देखेंगे तो कहीं ना कहीं थोड़े से हाथ एक्सचेंज हुए हैं। पुट जो है आज अच्छी मात्रा में रिटेलर ने भी बाय की है और रिटेलर बेच के भी बैठा हुआ है। तो एक चीज़ आपको नज़र रखनी पड़ेगी, क्योंकि मंथली एक्सपायरी है, तो जो मुझे समझ में आ रहा है एक बार के लिए मार्केट को ऊपर लेके जाया जा सकता है। वहाँ पे रिटेलर शायद कितना दम रिटेलर लगाता है अपनी कॉल कवर करने में, वो देखा जाएगा। आज भी आप देखो उसने कॉल की कवरिंग ज़्यादा नहीं की, उसने क्या किया है अपना नंबर चेंज कर दिया। वो यहाँ से कहीं से जो है निकलने की कोशिश की उसने और आगे बढ़ने की कोशिश की। आज उसने सोचा कि ठीक है, यहाँ से मैं निकलता हूँ और आगे का मैं प्रॉफिट जेब में डालने की कोशिश करता हूँ। तो सिचुएशन थोड़ी सी जो है मुझे अभी ये लग रही है कि एक बार के लिए मार्केट को ऊपर लेके जाया जाएगा। दो तीन दिन, तीन दिन रह गए एक्सपायरी में। बड़े प्लेयर्स की कोशिश ये है, मंशा ये है कि हम एक्सपायरी ऊपर करवा दें ताकि हम थोड़ा सा मुनाफा कमाने में कामयाब हों और उसके बाद नेक्स्ट एक्सपायरी आपको जो है नीचे की तरफ रास्ता दिखा सकती है। या प्रॉस की तरफ से अभी आज भी कोई एक्शन नहीं है। जो प्रॉस फ्राइडे को एक्टिव होते हैं वो आज मंडे को भी जो है कोई एक्टिविटी उन्होंने नहीं दिखाई जिस लेवल की होनी चाहिए थी। तो कल ऐसा हो सकता है कि ट्यूसडे का फ़ायदा उठा के प्रॉस कल कुछ काम एक्टिविटी करने की कोशिश करे या कल नहीं करे, वो वेडनेसडे को करे। लेकिन जो मैं बार बार आपसे बोल रहा हूँ, एक्सपायरी जो है बड़े प्लेयर्स के लिए मैटर करती है, एफआईआई के लिए मैटर करती है, उनके साथ पंगा मत लो। रिटेलर लेके बैठा हुआ है दोनों तरफ से, लेकिन एक चीज़ आपको समझ में आ जानी चाहिए कि प्रॉस ने आज भी जो है कोई ज़्यादा एक्टिविटी नहीं की, क्योंकि प्रॉस जो है वो मंथली एक्सपायरी के वीक में ज़्यादा मैस नहीं करता। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि कल प्रॉस एक्टिविटी ज़रूर कुछ करने की कोशिश करेगा और जो हमारी एक्सपायरी है वो नीचे की तरफ आनी चाहिए, ऊपर से यहाँ कहीं से इस तरफ को आनी चाहिए और अच्छी खासी आनी चाहिए। लेकिन सारा डिपेंड करता है कि अगले दो दिनों में डाटा कैसे फॉर्म होता है। अब हम कल जो रेंज पे नज़र रखेंगे वो चौदह तीन सौ से लेके चौदह छः सौ पचास, ये एक रेंज है जो इस पे आपको नज़र रखनी चाहिए, तीन सौ से लेके छः सौ पचास। हालांकि चौदह पाँच सौ ही अपने आप में जो है वो रेजिस्टेंस है। यहाँ पे काल में सैंतीस हज़ार कंट्रैक्ट है, पुट पे बयालीस हज़ार नौ सौ पच्चीस कंट्रैक्ट है। तो गैप अप मिलता है अगर कल भी एक, लेकिन गैप अप कितना होना चाहिए, तकरीबन 100 से 150 पॉइंट का। अगर गैप अप मिलता है तो मैं एक बार के लिए क्या है चौदह छः सौ की पुट लेने की कोशिश करूंगा ताकि ये पुट मुझे और सस्ती मिले। अदरवाइज़ मैं वेट एंड वॉच करूंगा, लाइव मार्केट पे डाटा में नज़र रखूंगा, जैसे डाटा बनेगा वैसे मैं जो है पोजीशन लेने की कोशिश करूंगा। यहाँ पे भी आप देखो चौदह छः सौ पे भी आपको कवरिंग नज़र आ रही है, अप टू सात सौ पे भी कवरिंग नज़र आ रही है। मतलब यहाँ पे भी जो है राइटर्स का कहीं ना कहीं जो है फेथ शेक हुआ है। तो आपको क्या करना है, अभी ज़्यादा जो है वो नहीं करनी। मेरी एडवाइस ये है, या तो दो दिन जो है आप वेट कर लो, ज़्यादा पोजीशंस मत बनाना एग्रेसिवली, और अगर बनानी है तो थर्सडे को बनाना या वेडनेसडे को बनाना आपको अच्छा रिवार्ड देखने को मिल सकता है। लेकिन फिर भी आपने बनानी है तो सिंपल मंत्र, बाय ऑन डिप्स, नीचे खुलती है तो हम बाय करेंगे और ऊपर खुलती है तो थोड़ा सा लेवल का वेट करेंगे। इस लेवल के आसपास एक बार के लिए 650 या 600 की पुट ट्राई करेंगे तो हमें ज़रूर मुनाफा देखने को मिल सकता है। इसी के साथ दोस्तों मैं वीडियो यही ख़त्म करने इजाज़त चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको कल कुछ इस एनालिसिस के बेसिस पे मुनाफा देखने को मिले। फिर भी अगर आपका कोई सवाल हो, कोई शंका हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या चैट रूम में पूछ सकते हो। मैं कोशिश करूँगा आपको रिप्लाई देने की। नमस्कार, जय हिंद।